नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं Biharwala Rjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे भर्ती 2024 को लेके। दोस्तों रेलवे ने जिस प्रकार से कैलेंडर जारी किया उस प्रकार से भर्ती दे रही है और दोस्तों उसी को लेके जो है रेलवे का भर्ती को लेके जो है एक कल न्यूज़ निकल के आया, यानी 28 तारीख को एक न्यूज़ निकल के आया पेपर में, हिंदुस्तान में सभी जगह कि हम किस प्रकार से जो है रेलवे भर्ती दिया है, कौन कौन सा पोस्ट के लिए, जैसे एनटीपीसी हो या लोको पायलट हो, एएलपी के लेके और टेक्नीशियन है, इस प्रकार से जो पोस्ट दिया है उसको लेके। लेकिन दोस्तों उसमें हुआ ये कि ग्रुप डी यानी लेवल वन का जो है भर्ती उसका जिक्र नहीं किया गया कि कब भर्ती आएगा, क्या वैकेंसी आएगा कि नहीं और कितना पोस्ट पे आएगा, ये सब कुछ उसमें लिखा नहीं है। तो बहुत सारे साथी लोग जो जितने भी रेलवे के छात्र लोग हैं वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि क्या भर्ती लेवल वन का आएगा कि नहीं, क्या आएगा, कब तक आएगा। तो दोस्तों ये सब कुछ इस वीडियो में बात करने वाले हैं और न्यूज़ को भी दिखाने वाले हैं। दोस्तों आप लोग को पता है कि एक कैलेंडर जारी किया गया था रेलवे की तरफ से, इस प्रकार से आप जानते हैं, और कैलेंडर के हिसाब से रेलवे का काम भी हो रहा है। आप जान रहे हैं कि एएलपी का वैकेंसी शुरुआत में आया, टेक्नीशियन का आया, फिर एनटीपीसी जेई वगैरह का आया, आप जान रहे हैं वैकेंसी भी इंक्रीज़ किया गया एएलपी का, फिर आप समझ लीजिए एनटीपीसी का भी वैकेंसी आया, उसका भी इंक्रीज को लेके चल रहा है, वो भी दिखाएंगे कि वैकेंसी उसमें कुछ बढ़ने का चांस है, वो दिख रहा है उसमें लिखा हुआ। उसके बाद लेकिन लेवल वन का है, तो लेवल वन का देखिए यहाँ पे अक्टूबर में है। तो जो रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी हैं वो बार बार बोले कि हम जो है मतलब चौथा स्टेज में, फोर्थ स्टेज में हम लेवल वन का वैकेंसी देंगे। दोस्तों कल 28 तारीख को कॉन्फ्रेंस हुआ रेल मंत्री जी का, उसमें भी फिर से वो दोबारा यही बोले कि हम लेवल वन का जो भर्ती है वो हम आपको अक्टूबर में देंगे, यानी लास्ट में लेवल वन का, और मिनिस्ट्री आइसोलेट कैटेगरी का होगा। तो आप लोग घबराए नहीं, ये सब कुछ अभी हम दिखाने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहें। तो चै-, दोस्तों चैनल पे नए हैं तो पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें, हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले। दोस्तों अभी चलते हैं और दिखाते हैं आपको। दोस्तों इस प्रकार से न्यूज़ निकल के आया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि रेलवे में खाली पदों पे साल में चार बार भर्ती होगा, यानी कि जिस प्रकार से कैलेंडर में लिखा हुआ है चार बार, उसी प्रकार से यहाँ पे भी दिया हुआ है कि चार बार भर्ती होगा। दोस्तों इस प्रकार का जो न्यूज़ अभी निकल के आया या और भी हम दिखाते हैं आपको, वो इसलिए आया कि कल जो है कॉन्फ्रेंस भी हुआ रेल मंत्री जी का और फिर से वो अपडेट कराया है कि हम शुरुआती दौर में एएलपी का देंगे, फिर टेक्नीशियन का देंगे, फिर एनटीपीसी का देंगे। इसी प्रकार से हम फोर्थ स्टेज में हम जो है हर एक साल मतलब प्रत्येक साल हम कैलेंडर जारी करेंगे और रेलवे में भर्ती लेंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम एग्जाम के रिगार्डिंग कोई बात नहीं करेंगे, हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन ये भर्ती का जो कन्फ्यूजन है उसको लेके हम इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों अभी बता दें इसी प्रकार से आया, तो ये इसलिए निकल के आया कि उस कॉन्फ्रेंस के बेस पर फिर से जो आ, मतलब पेपर में इस बात का जिक्र किया गया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा गया कि यहाँ पे भारतीय रेलवे में यहाँ तक कि इस योजना के तहत 2024 के अंत तक इकसठ हज़ार पाँच सौ उनतीस रिक्त पदों पर भर्ती पूरा कर ली जाएगी। इसके बाद साल जनवरी दिसंबर दौरान खाली हुए पदों की नियुक्ति फिर से होगी। आप समझिए यहाँ पे देखिए आरपीएफ का छियालीस सौ साठ, फिर आप लोग समझ लीजिए यहाँ पे जनवरी मार्च में सहायक लोको पायलट का आया, लेकिन भर्ती छप्पन सौ छियानवे था, फिर उसको बढ़ा दिया गया अठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे। फिर पंद्रह दिसंबर 2023 को छप्पन पद के लिए भर्ती किया गया। इस प्रकार से आया। अभी आपको हम दूसरा दिखाते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप समझिए कि यहाँ पे हर प्रत्येक साल चार बार भर्ती किया जाएगा रेलवे की तरफ से, ठीक है। ये कैलेंडर के हिसाब से ही बात हो रहा है। तो अभी यहाँ ये नया जो है इसमें क्या हुआ कि यहाँ पे पूरा जिक्र तो किया गया सभी भर्ती का, लेकिन लेवल वन यानी लास्ट में है तो उसका जिक्र ही नहीं किया गया। तो बहुत सारे साथी का कन्फ्यूजन है कि क्या भर्ती आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन भर्ती आएगा, आप टेंशन मत लीजिए। जिस प्रकार कैलेंडर में दिया गया है उसी प्रकार से सारा कुछ होगा। अब देखिए यहाँ पे जो है जिक्र किया गया, एक चीज़ और भी यहाँ पे है, देखिए इकसठ हज़ार पाँच सौ उनतीस है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि मार्च में लोको पायलट का आया, जिसको अठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे रिक्त पदों पर भरा गया, मतलब भरा जाएगा। भर्ती प्रक्रिया चल रही है, अभी तो एग्जाम स्टार्ट नहीं हुआ, तो एग्जाम के लिए हम दूसरे वीडियो में बात करेंगे। फिर जो है रेलवे अप्रैल जून में तकनीकी यानी टेक्नीशियन के लिए नौ हज़ार एक सौ चौवालीस आया, जिसको कि यहाँ पे देखिए एक चीज़ भूल गया, यहाँ पेपर वाला एक चीज़ छापने के लिए भूल गया, यहाँ चौदह हज़ार दो सौ अंठानवे पोस्ट हो चुका है, तो ये बात नहीं लिखा है, यानी कि पहले वाला ही लिखे हैं नौ हज़ार एक सौ चौवालीस। फिर उसके बाद देखिए कि आप जूनियर इंजीनियर यानी जेई का जो है यहाँ पे लिखा गया है सात हज़ार नौ सौ इक्यावन पोस्ट, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे वो तो ठीक है। फिर उसके बाद लेवल वन फोर फाइव सिक्स के लिए देखिए सोलह हज़ार एक सौ चौवन यानी एक सौ चौवन यानी कि आप समझ लीजिए एनटीपीसी, एनटीपीसी आपका हो गया ये ग्रेजुएट लेवल का, ये ग्रेजुएट लेवल के बारे में बात किया गया है। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पे एक चीज़ ये पॉजिटिव चीज़ दिख रहा है, क्या दिख रहा है देखिए यहाँ पे जो है एनटीपीसी में क्या हुआ था कि टेंथ और ग्रेज सॉरी ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन दोनों मिला के दस हज़ार आठ सौ चौरासी के अप्रॉक्स मतलब इतना भर्ती आने का बात मतलब क्लियर जो है एक नोटिफिकेशन टाइप से आया था। लेकिन यहाँ पे देखिए फुल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया, उसी प्रकार से निकल के आया। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप देख रहे हैं कि नॉन टेक्निकल फोर फाइव सिक्स यानी ये ग्रेजुएशन लेवल, यानी ग्रेजुएशन लेवल का जो चीज़ है उसमें सोलह हज़ार पोस्ट दिख रहा है, यानी यहाँ बढ़ा हुआ पोस्ट दिख रहा है। उसके बाद देखिए मेडिकल कैटेगरी यानी पैरा मेडिकल कैटेगरी में तेरह सौ छिहत्तर, तो ये तो सही है, इसी प्रकार से है। उसके बाद आप दिखाते हैं आपको कि खाली पदों पे भरा जाएगा, लेकिन यहाँ पे पोस्ट देखिए बढ़ा हुआ दिख रहा है, किसमें, ग्रेजुएशन लेवल। फिर उसके बाद जब हम लेवल टू और थ्री की बात करें तो यहाँ तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस पोस्ट है, यानी ये हो गया ट्वेल्थ लेवल, यानी टोटल दोनों को मिला दे तो लगभग उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार आपको लगभग मान के चलिए पाँच सौ कुछ सीट हो जा रहा है टोटल, यानी साढ़े उन्नीस हज़ार के आसपास भर्ती हो जा रहा है एनटीपीसी में। जबकि यहाँ पे दिखाया गया था क्या एनटीपीसी दोनों मिला के ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन मिला के दस हज़ार कुछ समथिंग आठ सौ चौरासी के आसपास ही वैकेंसी का बात चला था, लेकिन यहाँ पे वैकेंसी बढ़ा हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इतना ही आना चाहिए, बीस हज़ार के आसपास आना चाहिए ताकि बच्चे के लिए अच्छा हो, ज़्यादा सिलेक्शन ले सके। लेकिन उसके बाद देखिए यहाँ नीचे में क्या लिखा हुआ है, नीचे में आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि आप यहाँ पे देखिए अक्टूबर दिसंबर के दौरान रेल मंत्री खाली पदों पर भरने की घोषणा की जाएगी, उसके बाद तिमाही परीक्षा ली जाएगी। लेकिन यहाँ पे देखिए फिर आरपीएफ के बारे में दिया गया है 4660 पदों पे 10% आरक्षण दिया जाएगा आपको अग्निवीर को। ठीक है, ये तो बात सही है, पर यहाँ पे आप देखिए कि लेवल वन का बात नहीं किया गया, लेकिन ये चौथा स्टेज है, यानी लास्ट में लेवल वन का होगा। लेकिन आप कंफर्म रहिए कि जो कैलेंडर आपका हुआ है दोस्तों, जिस प्रकार से ये कैलेंडर जारी हुआ है उसी प्रकार से वैकेंसी हो रहा है। देखिए बात है कि यहाँ पेपर में आप देख लिए कि 9144 टेक्नीशियन का था, जबकि वैकेंसी जो है बढ़ गया चौदह हज़ार दो सौ अंठानवे। ये बढ़ा हुआ दिख भी रहा है, फुल नोटिफिकेशन भी आ गया, लेकिन ये अपडेट नहीं कर पाया। तो पेपर वाला का भूल हुआ है, मिस्टेक हुआ है, तो आप इसके लिए घबराएं नहीं, वैकेंसी आएगा। और आपको बता दें कि लेवल वन का जो वैकेंसी है वो आपको अक्टूबर में ही आएगा। आप समझ लीजिए लास्ट सितंबर के आसपास आप समझ लीजिए कि इसका जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन मतलब टाइमलाइन टाइप से आ सकता है कि कितना वैकेंसी आएगा। लेकिन आपको बता दें अक्टूबर में आपको देखने को मिल जाएगा, शुरुआती अक्टूबर में फुल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा कि लेवल वन यानी ग्रुप डी में कितना वैकेंसी आएगा। तो आप निश्चिंत रहें। और आपको बता दें 10 से 15 अक्टूबर से जो है फॉर्म भराना स्टार्ट हो सकता है। तो आप इस चीज़ को भूले मत कि वैकेंसी कब आएगा नहीं आएगा, ये कन्फ्यूजन में मत रहें। अभी आपको हम दिखाते हैं रेल मंत्री जी का भी बयान।
कैलेंडर के तहत हो, इसीलिए चार क्वार्टर्स को specifically particular category of employment के साथ लिंक किया गया। किस तरह से कि जनवरी से मार्च का जो पहला क्वार्टर होता है, पहली तिमाही होती है, उसमें एएलपी यानी लोको पायलट्स, दूसरे क्वार्टर में टेक्नीशियंस और जूनियर इंजीनियर्स, तीसरे क्वार्टर में नॉन टेक्निकल कैटेगरीज जो होती है उन सब का, और चौथे चौथे क्वार्टर में ग्रुप लेवल वन की जो वैकेंसीज होती है वो सब। इन सबको ध्यान में रखते हुए कंप्लीट एक एम्प्लॉयमेंट का पूरा एनुअल प्लान बनाया गया है और इसका रिजल्ट।
तो दोस्तों आप लोग देखें कि ये जो है 28 तारीख को यानी 28 अगस्त 2024 का जो है कॉन्फ्रेंस के जरिए जो है रेल मंत्री जी बोले हैं। ये आप देख सकते हैं newsstation जो चैनल है उनके द्वारा ये वीडियो हम लिए हैं। आपको दिखाने का हम कोशिश किए हैं कि देखिए ये जो चीज़ पेपर में निकल के आया वो सही है। और लेवल वन का देखिए रेल मंत्री जी खुद बोल रहे हैं कि हम जो है फोर्थ स्टेज में, मतलब लास्ट स्टेज में हम जो है वैकेंसी देंगे। तो आप घबराएं नहीं, लेवल वन का वैकेंसी आएगा और अच्छा खासा वैकेंसी आने वाला है। आप समझ लीजिए साठ से सत्तर हज़ार तो कोई काट ही नहीं सकता है, इतना वैकेंसी आएगा। आप निश्चिंत होकर तैयारी करें और जिस प्रकार से कैलेंडर है उस प्रकार से आएगा। और एग्ज़ाम को लेके हम दूसरे वीडियो में बात करेंगे। एग्ज़ाम भी जब स्टार्ट होगा, मान के चलिए कोई भी एएलपी का एग्ज़ाम अगर शुरुआती शुरू में यही है तो एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ तो सबका एग्ज़ाम धीरे धीरे सबका शुरुआती दौर से स्टार्ट होना चालू हो जाएगा, जब एक बार चालू होगा। तो आप निश्चिंत रहें इस चीज़ के लिए और अपना तैयारी करें। दोस्तों यही अपडेट निकल के आया है, तो आप घबराएं नहीं, जो कैलेंडर दिया गया उसी के हिसाब से ये जो है जारी होगा। तो आप निश्चिंत रहें और तैयारी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।